Hello everyone, welcome back to my channel. और आज मैं बना रही हूँ Suji ka halwa. इसे बनाना बहुत आसान है और मैं बिना घी के ही हलवा बनाती हूँ, लेकिन ये बहुत ज़्यादा टेस्टी बनता है। सबसे पहले मैंने कढ़ाई गरम किया है, उसमें सूजी को डाल के अच्छे से भुना है। और ये सूजी भुनते टाइम ना मेरी मम्मी ने बताया था कि एकदम गोल्डन ब्राउन कलर का भुनना ताकि ये अच्छे से भुने। बहुत सारे लोग वाइट ही भुनते हैं तो उसका कलर थोड़ा सा ना जब पानी के साथ पकने के बाद थोड़ा सा वाइटिश दिखता है तो मुझे पसंद नहीं आता है, इसलिए मैं सूजी को अच्छे से गोल्डन ब्राउन कलर का होने तक भुनती हूँ। और आप भी भुनिएगा, इससे थोड़ा सा टेस्ट भी बदल जाता है और ये बहुत टेस्टी भी लगता है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो सूजी का कलर एकदम चेंज हो गया है। आज मैंने मध्यम रखा हुआ था और मध्यम आँच पे ही मैंने इसको अच्छे से भुना है। हाई फ्लेम पे आप करेंगे, अगर चलाना छोड़ देंगे तो ये जल जाएगा। और आप देख सकते हो सूजी एकदम अच्छे से दिख गई है और बिना चाशनी बनाए हुए ही हम बनाएँगे इसको। तो सबसे पहले तो मैंने सूजी डाला, उसके बाद मैंने इसमें डाल दिया है चीनी। इसी टाइम चीनी डाल देंगे। और ये ईजी मेथड है, आप भी अपने घर पे इसी तरीके से बनाइएगा, बहुत आसानी से बन जाता है और जल्दी भी बनता है और टेस्टी भी लगता है। जितनी मात्रा में मैंने सूजी लिया था उससे थोड़ा सा कम मैंने चीनी लिया है और इन सभी को अच्छे से मिक्स किया है। उसके बाद मैंने एक लीटर के करीब पानी डाला है। पानी डालते समय आपको ये बात ध्यान रखनी है कि गैस या तो बंद कर दीजिए, एकदम धीमा कर दीजिएगा। उसके बाद इसको अच्छे से डालिएगा, नहीं तो आपको मुँह पे इतने अच्छे अच्छे छींटे आएँगे ना कि आपका मूड ख़राब हो जाएगा हलवा बनाते टाइम। तो आपको ये बात का ध्यान रखना है। उसके बाद आपको हल्के हाथों से इसको मिक्स करते रहना है और इस टाइम आप चाहो तो आँच को बढ़ा भी सकते हैं, लेकिन अगर आपका मन हो तो, क्योंकि अभी तो ये ऊपर उबाले मार नहीं रहा है। उसके बाद मैंने एक चम्मच लिया है घी, घी को भी डाल दिया है। घी ज़रूरी नहीं है, बस मेरा मन मन किया तो मैंने डाल दिया ताकि देखते हैं इसका टेस्ट कैसा लगता है, क्योंकि मैं पहली बार ऐसे घी डाल के हलवा बना रही हूँ। नहीं तो जब घी डाल के बनाना होता है तो मैं स्टार्टिंग में ही घी डाल देती हूँ। तो इस टाइम मैंने घी डाल दिया था। उसके बाद इसको अच्छे से कर लिया है मिक्स। उसके बाद मेरे पास दो इलायची रखी हुई थी तो उसको मैंने कूट के और इसमें डाल दिया है, ताकि इलायची के फ्लेवर से मुझे ना बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है, बहुत पसंद आता है। तो आपको भी डेफिनेटली पसंद होगा। इस टाइम आप सब देख सकते हैं उबाले एकदम ऊपर तक मार रहा है। तो इस टाइम आपको बच के रहना है, गैस से दूरी बना के रखनी है, नहीं तो आपके मुंह पे बहुत बड़े बड़े छींटे पड़ जाएंगे। तो इसको अच्छे से चलाते रहिएगा, आँच धीमा कर दीजिएगा। और आप देख सकते हैं Suji ka halwa अच्छे से गाढ़ा होना स्टार्ट हो गया है। और पानी ने आप, आपने देखा ही था कि मैंने कितनी मात्रा में डाला था। तो बस इस टाइम अच्छे से मिक्स कर देंगे। और ये ना सूजी के हलवे को आप ना ऐसे बराबर करते हैं, मतलब आपको अगर और देर तक कुक करना हो, मैं बता रही हूँ क्या ट्रिक है इसकी देर तक कुक करने की। यहाँ पे आप देख सकते हो किनारों पे अच्छे से पकड़ने लगा है ना। इस टाइम आपका हलवा अच्छे से कुक हो चुका है। तो बस अब गैस को बंद कर देंगे और हमारा Suji ka halwa बन के तैयार हो गया है। गैस को बंद करने के बाद हमारा तो सारा कार्य समाप्त हो गया। आप इसमें ना ड्राई फ्रूट्स अपने अकॉर्डिंग डाल सकते हो, क्योंकि ये इसका मीठा सारा चीज़ एकदम परफेक्ट था। उसके बाद इसको मैंने गर्मा गर्म कटोरी में सर्व कर लिया, ऊपर से थोड़ा सा काजू से डेकोर कर दिया है। आप इसमें ना अपने अकॉर्डिंग ड्राई फ्रूट्स डाल सकते हो, गड़ी का बुरादा वगैरह, किशमिश, इलायची, जितने भी चीज़ें आप डालना चाहो डाल सकते हो। उसके बाद हमारा जो Suji ka halwa है बहुत ज़्यादा ईजी मेथड से बन के तैयार हो गया है। तो आप भी एक बार ट्राई कीजिएगा, आपको बहुत पसंद आएगा, मैं गारंटी लेती हूँ। और अगर ये वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। Thanks for watching. थोड़ा तो सपोर्ट बनता है।